नमस्कार दोस्तों, ranju kitchen में आप लोग का स्वागत है। कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जहाँ भी रहिए आप लोग अच्छे रहिए। यहाँ हम आज चल रहे हैं व्रत के लिए कुछ नाश्ता बनाने। तो पहले हम यहाँ मसाला तैयार करेंगे और इसमें हम भूनेंगे तीन चम्मच के बराबर धनिया है, एक चम्मच जीरा है। इसको हम इसलिए ज़्यादा बना रहे हैं मसाला कि हम इसको डब्बे में स्टोर करके रख देंगे, हमको हमेशा काम लगता है मसाले को। और यहाँ देखिए आधा चम्मच गोल मिर्च है काली वाली। इन सबको हम हल्का एक मिनट तक भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। इसकी खुशबू आने लगेगी, उसके बाद हम गैस को बंद करते हैं और इसको एक प्लेट में हम निकालेंगे। और हाँ, अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहे। और मसाला को ठंडा होने के बाद हम इसको पीस लेते हैं। आप सिलबट्टे से पीसिए या मिक्सर से पीस लीजिए, इस तरह पाउडर बना लीजिए। और आप स्टोर करना चाह रहे हैं मसाला तो आप ज़्यादा करके स्टोर कर दीजिए, कभी भी ज़रूरत पड़ेगा आपको तो आप बना सकते हैं। और नहीं अगर कम बनाना है, जैसे चार लोगों के लिए अगर बना रहे हैं तो उसमें एक चम्मच धनिया होना चाहिए, आधा चम्मच जीरा होना चाहिए और एक चम्मच का चौथाई हिस्सा काली गोल मिर्च होना चाहिए। अब देखिए यहाँ आलू को हम बढ़िया से धुल के इसको दो सीटी तक बॉयल किए हैं। दो सीटी के बाद इसको ठंडा कर दिए हैं, छिलका उतार के। इसको थोड़ा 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 बड़ा गोटे में काटना है। बड़ा गोटा में रहता है तो फ्रेश सब्जी बन के तैयार होती है इसकी। तो इस तरह इसको हमको काट लेना है। और आपको ये लगेगा कि ये क्या बना रही हैं आप, और ये तो नॉर्मल चीज़ है, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं पढ़ने वाले कि जो किचन का काम नहीं करते हैं, समझ में नहीं आता, उन लोग के लिए हेल्पफुल होगा। तो यहाँ देखिए हम दो चम्मच इसमें घी डालते हैं। आप चाहें तो मूंगफली का तेल खा सकते हैं, रिफाइन ऑयल खा सकते हैं, उसको भी डाल सकते हैं, जो आपको जैसे व्रत में सरसों का तेल नहीं खाना है। और यहाँ आधा चम्मच हम जीरा डाल दिए, जीरा चटक गया। अब इसमें हम चार कटी हुई मिर्च डाल देते हैं। आपको स्पाइसी जितना खाना है कम बेसी आप मिर्च को कर सकते हैं। अब थोड़ा सा मिर्च नरम होने के बाद इसमें हम आलू डाल दिए और आलू को मीडियम फ्लेम पे हम लगभग दो तीन मिनट तक पकाएंगे। ऐसे चला के छोड़ देंगे, मीडियम टू हाई फ्लेम होगा। अब यहाँ बढ़िया से आलू पकेगा, गोल्डन कलर हमको करना है, क्योंकि गोल्डन कलर करने के बाद वो बहुत टेस्टी तैयार होता है नाश्ता।
तो यहाँ देखिए इस तरह इसको बीच बीच में पलट देना है, चलाते रहना है। और हाँ फिर से कह रही हूँ कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हर नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो देखिए गोल्डन कलर हो गया है आलू की सब्ज़ी। अब इसमें हम भुने हुए मसाले को डालेंगे एक चम्मच। ये दो लोग की सब्ज़ी बना रहे हैं नाश्ता में। और स्वाद अनुसार इसमें हम डालेंगे सेंधा नमक। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के लिए आलू भी तो भुना गया और मसाला भी भुना है, बस नमक पकाने के लिए हम एक मिनट इसको पकाएंगे चलाते हुए। अब बढ़िया इस तरह मिक्स करेंगे। अब लगे कि हाँ एक मिनट हो गया, नमक गल गया होगा, मिल गया होगा अच्छे से, तो गैस को हम बंद करते हैं और एक प्लेट में निकालते हैं। तो सर्व होने के लिए आलू की फलाहार सब्जी तैयार है। और अगले वीडियो में अगले रेसिपी में फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।